Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about CMS and ED का पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्ट्रेशन कैसे होता है या कैसे कराया जाता है। आज हम लोग इस क्वेश्चन का एक अप्रोप्रिएट आंसर यहाँ पे फाइंड करेंगे और आप लोग मेरे साथ में इस वीडियो में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कनेक्ट जरूर रहें। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फ्रेंड्स, आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि जो C M S E D course है ये एक पैरामेडिकल कोर्स है और ये जो पॉइंट है आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोगों ने कोर्स किया है या आप लोग इस कोर्स को करना चाहते हैं तो आप लोग इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में भी करा सकते हैं। तो कैसे आप इसको करा सकते हैं, इसको जानने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जिस भी इंस्टीट्यूट से आप लोगों ने ये कोर्स किया है, अगर आप लोग उसी इंस्टीट्यूट के थ्रू इस पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का रजिस्ट्रेशन लेते हैं C M S E D course को लेके, तो फ्रेंड्स आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा अगर आपका इंस्टीट्यूट आपको ये रजिस्ट्रेशन करा के देता है आफ्टर योर डिप्लोमा। क्योंकि अगर आप लोग खुद से ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे कई बार क्या होता है कि आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो आधा अधूरा वहाँ पे रह जाता है जब आप उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन करते हैं, और कई बार आपकी जो फीस है वो वहाँ पे फंस जाती है। मीन्स कि आपका जो प्रोसेस है वो पूरा वहाँ पे नहीं हो पाता due to some reasons like internet problem या फ्यू ट्रांजैक्शन प्रॉब्लम। तो ये सब अगर आप लोगों के साथ में वहाँ पे न हो तो मेरी एडवाइस ये है कि आप अपने इंस्टीट्यूट के थ्रू ही इस रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करें। अगर आपका इंस्टीट्यूट आपको ये रजिस्ट्रेशन करा के देने में सक्षम है तो आप लोग अपने इंस्टीट्यूट के थ्रू ही इस रजिस्ट्रेशन को लेने का वहाँ पे प्रयास करें, अपने से आप इसको मत करें। बट अगर आपका इंस्टीट्यूट ये रजिस्ट्रेशन आपको करा के देने में सक्षम नहीं है तो फिर आपको सेपरेटली वहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आपको गूगल पे जाना पड़ेगा और आपको जो है गूगल पे जाके, गूगल क्रोम में गूगल पे जाके आपको पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया जो है वहाँ पे टाइप करना पड़ेगा। तो पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट वहाँ पे ओपन होके आएगी, जो एक सिंपल प्रोसेस है और आप लोग जानते भी होंगे क्योंकि आप लोग गूगल पे बहुत सारी चीज़ें सर्च करते होंगे। तो फ्रेंड्स ऑफिशियल वेबसाइट जो है जब पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया की वहाँ पे ओपन होके आएगी तो आपको ऊपर की साइड वहाँ पे तीन लाइन दिखाई देंगी, जैसे कि आप लोग इस इमेज में देख सकते हैं। उन लाइंस पे आप लोगों को क्लिक करना है तो नेक्स्ट पेज वहाँ पे ओपन होके आएगा, जो होम पेज होगा पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आप लोग जब इसमें होम पे आप लोग क्लिक करेंगे तो वहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन खुल के आएगा, बहुत सारे ऑप्शंस वहाँ पे खुल के आएंगे और आप लोगों को अप्लाई ऑनलाइन पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो है वहाँ पे सबमिट डिटेल्स का एक ऑप्शन आएगा, आप लोग अपनी डिटेल्स वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। आपका नाम, आपका एड्रेस, वहाँ पे आपका जो आपके डॉक्यूमेंट्स है वो वहाँ पे सबमिट करेंगे। उसके बाद जो है जब आप अपने फॉर्म को पूरा वहाँ पे फिल कर लेंगे तो आप उसको क्रॉस चेक करके देखें फाइनल सबमिशन से पहले। उसके बाद जो है जब आपका फॉर्म का फाइनल सबमिशन हो जाएगा, जब आप वहाँ पे सारी डिटेल्स भर देंगे, सभी डिटेल्स आप वहाँ पे सबमिट कर देंगे, उसके बाद वहाँ पे फ़ीस सबमिट करने का ऑप्शन आएगा। जो फीस होती है वो होती है इसकी पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये। इस, इस रजिस्ट्रेशन के लिए जो आपको फ़ीस वहाँ पे सबमिट करनी पड़ेगी वो पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये सबमिट करनी पड़ेगी। और फिर जो है आप लोगों को फाइनल वहाँ पे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा और आईडी कार्ड मिलेगा पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का, जो आप लोगों के लिए एक मेजर और क्रूशियल रोल प्ले करेगा जब आप लोग अपना सेमी अर्बन और रूरल एरिया में एक primary health care centre open करेंगे, जब आप जो है अपना CMS & ED course कर लेते हैं। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.